Hello everyone, welcome to StudyIQ. StudyIQ के इस वीडियो में हम बात करेंगे विंध्या कॉरिडोर। सो, Uttar Pradesh में अभी विंध्यवासिनी जो मंदिर है वहां पे एक कॉरिडोर बनेगा, ये Vindhyachal में बनेगा। Mirzapur डिस्ट्रिक्ट की बात हो रही है, तो इसको हम डिटेल में देखेंगे ये कॉरिडोर क्या है, इसके क्या फायदा होगा। तो आइए वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले लेकिन आपसे एक क्वेश्चन पूछता हूं, इनमें से कौन सा ऊर्जा ताप संयंत्र यानी थर्मल पावर प्लांट ऐसा है जो उत्तर प्रदेश में नहीं है? ठीक है, Anpara thermal power station, Obra thermal power station, Panki thermal power station या पतरातू, इन चारों में से कौन सा यूपी में नहीं है? इसका आंसर मैं आपको इस वीडियो के एंड में दूंगा। तो चलिए पहले हम मैप देखते हैं। यूपी का ये मैप है पूरा और 75 डिस्ट्रिक्ट हैं यूपी में। 75 डिस्ट्रिक्ट में हम यहां आ जाते हैं इस पार्ट पे, यानी कि पूर्वांचल, ठीक है, पूर्व में जो है, पूर्व में और दक्षिण में। तो यूपी का जो सबसे उत्तर में जो डिस्ट्रिक्ट है वो है सहारनपुर और सबसे दक्षिण में है सोनभद्र, ठीक है, सोनभद्र। और सोनभद्र के आप ठीक उत्तर में देखेंगे यहां पे ये है Mirzapur डिस्ट्रिक्ट। तो Mirzapur डिस्ट्रिक्ट को अब मैं आपको थोड़ा सा जूम करके दिखाता हूं। हम इस एरिया पे फोकस करते हैं। ये सोनभद्र है और सोनभद्र Mirzapur से अलग होकर ही एक डिस्ट्रिक्ट बना था 1989 में। पहले Mirzapur यूपी का सबसे बड़ा डिस्ट्रिक्ट होता था, अब नहीं है क्योंकि मिर्जा ये जो सोनभद्र है ये अलग हो गया था। सो ये Mirzapur है यहाँ पे, और Mirzapur की बाउंड्री किस किस से लगती है हम यहाँ पे देखते हैं। Mirzapur की बाउंड्री यहाँ पे प्रयागराज से लगती है, यहाँ पे संत रविदास नगर यानी भदोही, यहाँ पे वाराणसी और यहाँ पे चंदौली, इनसे इसकी बाउंड्री लगती है। यहाँ पे हम Mirzapur को जूम करके देखते हैं। ये इसके तहसील हैं लालगंज, चुनार, Mirzapur सदर इत्यादि, ये सब इसके तहसील हैं। और ये जो आप नदी देख रहे हैं, ये ये जो नदी है ये गंगा नदी है। तो Mirzapur जो है ये गंगा नदी के किनारे है। इनफैक्ट गंगा नदी विंध्या में जो मिलती है वो यहीं पे टच करती है। और उसके बाद गंगा नदी जो है यहां से कैसे ट्रेवल करती है, गंगा नदी फिर यहां से Mirzapur से वाराणसी और फिर ये यहां से फाइनली बलिया से बाहर निकल जाती है। तो गंगा नदी जो है वो यूपी में एंटर करती है बिजनौर से और बलिया से बाहर निकल जाती है। तो बहुत सारे शहर गंगा नदी के किनारे हैं यूपी में। और Mirzapur मशहूर है अपनी दरी के लिए, दरी, कालीन, कारपेट वगैरह जो है उसके लिए, और अपने ब्रासवेयर यानी पीतल के जो बर्तन हैं, हस्तशिल्प हैं पीतल के, जर्मन सिल्वर वगैरह के, उनके लिए। तो इनके लिए Mirzapur काफी मशहूर है। सो Mirzapur में एक मंदिर है जिसका नाम है विंध्यवासिनी देवी मंदिर। ये दुर्गा माँ का ही एक रूप है और भारत में जो इक्यावन शक्तिपीठ हैं ये उनमें से एक है। काफी मशहूर है, देसी ही नहीं बल्कि विदेशी पर्यटक भी यहाँ पर आते हैं। इसके अलावा Mirzapur में और भी बहुत सारे मंदिर हैं, जैसे काली खोह है, सीता कुंड है, अष्टभुजा मंदिर है, नारद घाट है, गेरुआ तालाब, मोतिया तालाब इत्यादि, और बहुत सारे छोटे छोटे जलप्रपात भी आसपास हैं।
ये है जो वहाँ पे मेन शक्तिपीठ है, जो विंध्या शक्तिपीठ यानी विंध्यवासिनी माँ, उनकी ये वहाँ पे डीटी है। और ये तीन मंदिर हैं जो बहुत इंपॉर्टेंट है, जिनको सरकार एक दूसरे से कनेक्ट करना चाहती है कॉरिडोर बनाकर। सो इनमें ये है अष्टभुजा मंदिर, ये है काली खो मंदिर और ये है ऊपर vindhyavasini mandir. अब यहाँ पे मैप पे देखिए, ये तीनों मंदिर जो हैं ये Mirzapur का मैप है और ये तीनों मंदिर जो हैं काफ़ी एक दूसरे के नज़दीक हैं, ठीक है, काफ़ी नज़दीक हैं। अगर कुछ ऐसा कर दिया जाए कि ये तीनों मंदिर जो हैं आपस में इनका जो रास्ता है वो जोड़ दिया जाए और काफ़ी उसको आसान सुगम बना दिया जाए, तो अगर कोई सबसे मशहूर यानी vindhyavasini mandir में आ रहा है तो फिर वो फिर इस वाले मंदिर में और इसमें भी ज़रूर दर्शन आसानी से कर पाएगा। इससे पर्यटन भी बढ़ता है जब हम ऐसे टूरिज्म सर्किट बना देते हैं, तो इन्हें हम टूरिस्ट सर्किट बोलते हैं। टूरिस्ट सर्किट का फायदा यह होता है कि अगर कोई व्यक्ति सिर्फ एक जगह पे दर्शन करने आ रहा है तो बाकी जगह जाना इतना सुगम होगा कि फिर वो वहां पर भी जाएगा। तो इस कॉरिडोर का एक पर्पज ये भी है। तो जैसे काशी विश्वनाथ कॉरिडोर बन रहा है वाराणसी में, उसी की तरह यहाँ पे Mirzapur में Vindhyachal में ये माँ vindhyavasini mandir जो है इसके विकास के लिए विंध्या कॉरिडोर बन रहा है। इसके दो उद्देश्य हैं। सबसे पहला, श्रद्धालु जो हैं उनकी सहूलियत को बढ़ाना और दूसरा Vindhyachal की भव्यता को बढ़ाना, यानी मंदिर को और ज्यादा भव्य और आज कल के जो आज का जो स्तर है उस लेवल पे लेके जाना। आप यहाँ पे देख सकते हैं ये जो आसपास की गलियां हैं ये काफी काफी संकरी हैं, काफी नैरो हैं, काफी नैरो हैं। और आप यहाँ पे ये देख सकते हैं ये जो अधिकारी हैं यहाँ पे नाप रहे हैं और ये काफी पतली पतली गलियां हैं, मंदिर तक पहुंचना उतना आसान नहीं है। और यही सेम प्रॉब्लम काशी विश्वनाथ मंदिर के साथ भी थी वाराणसी में। सो, सबसे पहली चीज जो सरकार यहाँ पे करेगी वो है विंध्या धाम परिक्रमा पथ बनाएगी, क्योंकि जो भी यहाँ लोग जाते हैं इस मंदिर में वो परंपरागत तौर पर परिक्रमा करते हैं, लेकिन परिक्रमा का जो मार्ग है वो काफी सीमित और संकरा है। इस वजह से यहाँ पे दुर्घटना की आशंका बनी रहती है। मंदिर के आसपास चारों ओर 50 फीट चौड़ाई वाला परिक्रमा मार्ग बनाया जाएगा। और लेकिन समस्या यह है कि मंदिर के आसपास जो 50 फीट तक अगर आपको खाली जगह चाहिए चारों दिशाओं में, तो वहां पे बहुत सारी जो हैं होटल, प्रतिष्ठान, लॉज, दुकानें, मकान पहले से बनी हुई हैं, तो उनको वहां से हटाना पड़ेगा। यानी बहुत सारे लोगों ने वहां पे अतिक्रमण किया हुआ है जिसको वहां से हटाना पड़ेगा। सो मंदिर का जो परिक्रमा पथ है उसके अस्तित्व में आने वाली जो भी चीज़ है उसको सरकार वहां से हटा देगी, जिससे जो श्रद्धालु हैं वो उनके लिए रास्ता काफी सुगम हो जाए और उनकी सहूलियत काफी हो जाए, वो आसानी से दर्शन कर सकें। तो यहाँ पे काफी सारी चीजें सरकार करेगी, जैसे फॉर एग्जांपल मां विंध्यवासिनी धाम तक जाने वाली Mirzapur से Vindhyachal वाली सड़क का सुंदरीकरण और चौड़ीकरण, फिर Vindhyachal से काली खोह मंदिर तक जाने वाला मार्ग वो भी नवीनीकरण और चौड़ीकरण, अष्टभुजा मंदिर का भी आधुनिकीकरण। इस योजना के अनुसार जो रोड हैं बहुत चौड़े किए जाएंगे, लगभग 35 फीट की जो चौड़ाई है जो सड़कें वहां पे जाती हैं उनकी की जाएगी।
और हाईवे से लेके जो कालीखोह मंदिर है और हाईवे से लेके जो अष्टभुजा मंदिर है वहां तक की जो सड़क है वो भी कम से कम 35 फीट चौड़ाई वाली की जाएगी। मंदिर तक पहुंचने के कुल 7 रास्ते बनाए जाएंगे, जिनमें से एक रास्ता गंगा घाट की तरफ भी जाएगा। तो लोग जो है वो गंगा घाट की तरफ भी जाएंगे और गंगा में भी स्नान कर पाएंगे। अब देखते हैं सरकार के और क्या-क्या प्लान है यहाँ पे। एक तो आप समझ गए कि जो मेन मंदिर है, ठीक है, जो मेन मंदिर है उसके चारों तरफ 50 फीट जो है जगह वो खाली रहेगी। दूसरी बात, मंदिर तक जाने वाली जो सड़कें हैं वो काफ़ी चौड़ी की जाएंगी और मंदिर जो है, दो मंदिर और हैं, अष्टभुजा मंदिर और कालीखोह मंदिर, उनका भी नवीनीकरण किया जाएगा, आधुनिकीकरण किया जाएगा, जीर्णोद्धार किया जाएगा और उन तक पहुंचने के जो मार्ग हैं हाईवे से वो भी सुगम बनाए जाएंगे। ये है सरकार का पूरा कॉरिडोर प्रोजेक्ट। अब इसमें सरकार के कुछ प्लान और भी हैं। जैसे मैंने आपको बताया था कि Mirzapur में बहुत छोटे-छोटे जलप्रपात हैं काफ़ी अच्छे, जहाँ पे जहाँ पे साहसी पर्यटन हो सकता है, यानी कि वहाँ पे आप कई तरह की जो है नाव चला सकते हैं आप वहाँ पे, ठीक है, यानी कि एडवेंचर टूरिज्म को बढ़ावा मिल सकता है। तो उसकी एडवेंचर टूरिज्म यानी साहसी पर्यटन की भी अपार संभावनाएं हैं। वाटर स्पोर्ट्स हो सकते हैं, ठीक है, वाटर स्पोर्ट्स हो सकते हैं, जल क्रीड़ा के अलग-अलग प्रकार हैं वो हो सकते हैं वहाँ पे। यहाँ जो आ, माता विंध्यवासिनी धाम है, यहाँ पे डेकोरेटेड लाइट और स्ट्रीट लाइट भी लगाई जाएंगी और यहाँ पे एक उड़न खटोला भी बनेगा, अष्टभुजा मंदिर रोपवे, जैसा कि अभी हमने देखा जूनागढ़ में गिरनार में बना था या पिछले साल लक्ष्मण पहाड़ी में बना था। तो इस तरह का रोपवे भी बनाया जाएगा जिससे खास तौर पे जो बुजुर्ग लोग हैं या जो दिव्यांग हैं वो इस रोपवे का इस्तेमाल कर सकें। और उत्तर प्रदेश में ये बहुत ज़रूरी है कि हम पर्यटन पर ध्यान दें, क्योंकि उत्तर प्रदेश में भारत में सबसे ज़्यादा जो है पर्यटक आते हैं। और मैं आपको ये दिखाता हूं हमारी सरकार के ऑफिशियल सरकारी आंकड़े क्या हैं। तो यहां पे देखिए, सबसे पहले बात करते हैं विदेशी पर्यटकों की। ये बिल्कुल लेटेस्ट आंकड़े हैं 2019 के। सो विदेशी पर्यटकों के मामले में उत्तर प्रदेश तीसरे नंबर पे आता है। भारत में पहले नंबर पे तमिलनाडु, दूसरे पे महाराष्ट्र है और तीसरे पे यूपी है। ये विदेशी पर्यटकों के मामले में यूपी तीसरे नंबर पे है। और, और अगर मैं देसी पर्यटकों की बात करूं तो देसी पर्यटकों के मामले में यूपी भारत में नंबर 1 है। तो ये बहुत जरूरी है कि जब कोई विदेशी पर्यटक भारत आए तो उन्हें एक वो अनुभव मिले जिससे वो वापस जाकर उसकी तारीफ कर सकें। इससे रोजगार का सृजन भी होता है। यहाँ पे आप एक चीज़ और समझिए, जब एक बार पर्यटकों का एक्सपीरियंस अच्छा रहता है तो यहाँ पे जो बड़े-बड़े होटल और ये सब हैं ये भी खुलते हैं, उससे डायरेक्ट और इनडायरेक्ट एम्प्लॉयमेंट जनरेट होता है। इतना ही नहीं, एक टूरिज्म सर्किट के बनने से ना सिर्फ एक बल्कि जो विभिन्न अलग-अलग जगह हैं या आसपास की जगह हैं उनमें भी पर्यटन विकसित होता है। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे चुनार में जो फोर्ट है तो लोग अब आएंगे, अगर उनका एक्सपीरियंस अच्छा हुआ तो वो ज़्यादा रुकेंगे, तो फिर वो आसपास चुनार फोर्ट और जो दूसरी जगह है, वाराणसी है, प्रयागराज है, प्रयागराज तो जाए, जाएंगे ही, और भी बहुत सारी आसपास की जगह है वहाँ भी विजिट करेंगे। भदोई में जो कारपेट बनती हैं, दरी बनती हैं, उनको भी फायदा होगा, लोग भदोई भी जाएंगे। तो ये सब फायदे होते हैं एक कॉरिडोर के बनने से। अब इसमें समस्या क्या आएगी? समस्या ये आएगी जो जो काशी विश्वनाथ कॉरिडोर बनने में आ रही है कि स्थानीय जो लोग हैं वो प्रोटेस्ट करेंगे, आंदोलन करेंगे, क्योंकि बहुत सारे लोग हैं जिनकी दुकानें हैं यहाँ पिछले कई सालों से, तो उनका रोजगार चला जाएगा। तो ये सब प्रोटेस्ट यहाँ पे देखने को मिल सकते हैं। जब भी कोई चीज़ नई बनती है तो उसमें एक बार वो फ्रिक्शन जो है वो देखने को जरूर मिलता है। तो वो सब समस्याएं यहाँ पे ऑलरेडी आ रही हैं, कई लोग प्रोटेस्ट कर रहे हैं यहाँ पे, लेकिन सरकार का मानना है कि बहुत जल्दी ये बन के तैयार हो जाएगा। सो ये था हमारा पूरा विंध्या कॉरिडोर, और उम्मीद करता हूँ आने वाले समय में इससे यूपी में और ज़्यादा टूरिज्म बढ़ेगा। ये वीडियो आपको कैसा लगा आप कमेंट्स में लिख के जरूर बताइए। और मैंने आपसे एक क्वेश्चन पूछा था आज इस वीडियो के बिल्कुल शुरू में, तो मैं उसका आंसर आपको दे देता हूँ। देखिए, अनपरा जो है ये आ, सोनभद्र में है, ओबरा भी सोनभद्र में है, पंकी जो है ये कानपुर में है, पतरातू झारखंड में है, तो डी आंसर है। पतरातू जो ऊर्जा ताप संयंत्र है ये यूपी में नहीं है, तो ये इसका आंसर है। मिलते हैं StudyIQ के अगले वीडियो में। Thank you for watching StudyIQ.